ओम शांती आज है एक मार्ज 2022 के इश्वरिय महवाक्य पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोईंट्स बाबा ने कहा तुम्हारी तकदीर अब हीरे जैसी बन रही है ऐसी तकदीर बाप के सिवाई कोई बना नहीं सकता तो फिर ऐसे बाप को भूलते क्यों हो किसी भी बात में मुझना नहीं चाहिए माया के तूफान तो बहुत आएंगे लेकिन बिना मेहनत के कोई स्वर्ग का मालिक कैसे बन सकता है फिर बाबा ने कहा मैं रुहानी पंडा बन तुमको साथ ले जाने आया हूँ स्वर्ग में चलने का सहज उपाए एक बाप ही बतलाते हैं तो देह अभी मान छोड बाप की पढ़ाई पर पूरा ध्यान देना चाहिए अविनाशी बाप से अविनाशी वर्षा लेने के लिए तुम राजयोग सीख रहे हो पूरी नौलज लेकर फिर औरों को भी देनी है नहीं तो व्रिधी कैसे होगी लेकिन पहले खुद द्रामा को पूरा युक्ति-युक्त समझना है यहां की कोई भी वस्सू में ममत्व ना हो सब कुछ इश्वर अर्थ कर बाप की राय पर चलो बहुतों को कोड़ी से हीरे जैसा बनाने की सेवा करो हिम्मते मर्दा, मददे बाप तो है ही यह दुनिया थो खलास होनी है इसलिए अपना सब कुछ इंशोर कर दो अपना बैग बैगेज सयार कर ट्रांसफर कर दो डारेक्ट बाप को देने से भविश्य 21 जनमों का इंशोरंस मिल जाता है और लास्ट में बाबा ने कहा बच्चे धीरे धीरे परिपक्व अवस्था में आते जाओ इस पुरानी दुनिया को देख अब लट्टू मत बनना याद रखो तुम्हारे 84 जनम पूरे हुए कोशिश कर विजय माला में पिरो जाओ यहां तो पुरुशार्थ की जै है तो पुरुशार्थ कर जितना चाहे उतना लो और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से मुरली का सार, मीठे बच्चे तुम्हें अपनी तकदीर हीरे जैसी बनानी है पुरुशार्थ कर बाप से स्वर्ग का पूरा पूरा वर्सा लेना है प्रश्न, कौन सा राज बुद्धी में अगर युक्ती युक्त बैठ जाए तो अपार खुशी रहेगी उत्तर, ड्रामा का इस ड्रामा में हर एक्टर को अविनाशी पार्ट मिला हुआ है जो बजाना ही है कोई का भी पार्ट घिस्ता वो मिठता नहीं बनी बनाई बन रही इसमें हेर फेर भी नहीं हो सकती कल्प पुरा होगा तो फिर से वही पार्ट सेकिंड बाई सेकिंड रिपीट होगा यह बहुत गुई राज है जो युक्ती युक्त बुद्धी में बैठे तो खुशी रहे नहीं तो मूझते हैं बाबा कहते हैं बच्चे मुझो नहीं बाप में निश्चे रख पूरा वर्षा लेने का पुरुशार्थ करो गीत तुम्हें पाके हमने जहां पालिया जमी तो जमी आसमा पालिया ओम शान्ती मीठे मीठे इश्वरिये बच्चों ने गीत सुना ड्रामानुसार समझ में आता है कि तुम अभी बने हो इश्वर के बच्चे इश्वर से तुम स्वर्ग का मालिक बनने आए हो अथ्वा स्वराज्य लेने आए हो नर्क के मनुष्य मात्र तो यह जानते ही नहीं कि स्वर्ग क्या होता है तुम तो जानते हो बाबा स्वर्ग की सापना करते है रावन फिर नर्क की सापना करते है यह भी कोई नहीं जानते तुम जानते हो हम बाबा से स्वर्ग की राजाई ले रहे है जब कोई मनुष्य मरते हैं तो कहते हैं स्वर्ग पधारा गोया अपने को कहते हैं हम नर्क में हैं और सब नर्क के मालिक हैं यह बिलकुल सहज बात है मुझने की दरकार नहीं तुम्हारी तकदीर अब हीरे जैसी बन रही है हीरे जैसी तकदीर बाप के सिवाई कोई बना नहीं सकते तुम जानते हो बाप से हम स्वर्ग का वर्षा ले रहे हैं नर्क कितना समय चलता है कोई को भी समझाओ तो कहते हैं सत्युक को तो लाखों वर्ष हुए तुम हो गोड फादरली स्टुडेंट गोड फादर दवारा स्वर्ग का वर्षा पा रहे हो फिर बाबा को भूलते क्य यह बाबा को समझ में नहीं आता है तुफान तो बहुत आएंगे तब क्या बिगर मेहनत तुम स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे कोई मरा तो कहते हैं स्वर्ग वासी हुआ फिर रोते क्यों हो तुमको तालियां बजानी चाहिए खुशी मनानी चाहिए अगर स्वर्ग में जा दुख में मनुष्य जहर खाकर भी मर जाते हैं, सिपाही कितने मरते हैं, एक दो को भी मारते हैं, बाबा कहते हैं सबको समझाओ, जबकि स्वर्ग गया तो फिर तुम रोते क्यों हो? वास्तों में न कोई स्वर्ग में जा सकते हैं न वापिस निर्वान धाम में जा सकते हैं अब तुमको स्वर्ग में चलने का उपाए बाप ही बताते हैं स्वर्ग का रचईता जब स्वर्ग रचे तब तो स्वर्ग में कोई जावे ना अब स्वर्ग का रचईता बाप आया हुआ है ये भी तुम बच्चे ही जानते हो जब रावन राज्य शुरू होता है तो देवी देवताएं वाम मार्ग में चले जाते हैं उसी समय से विकार शुरू होते हैं रावन राज्य कब शुरू होता है उसका कोई दिन मुकरर नहीं तुम बच्चे ये थोड़े ही कह सकेंगे कि बाबा ने कब इन में प्रवेश किया, जब साक्षतकार हुआ तब आया, वह कब, साक्षतकार तो भक्ति में भी ऐसे ही होते हैं, पता नहीं पड़ता कि बाबा कि समय आया, क्रिश्न की आने की घड़ी दिखाते हैं, शुबाबा कि घड़ी यादी कुछ होती नहीं बाबा तो मालिक है कब आते हैं पता नहीं पड़ता है यहां मुरली से समझ जाते हैं बाब समझाते हैं मैं कालों का काल हूँ मैं सब को वापिस ले गया था सत्युग में तो थोड़े थे कल युग में कितने धेर मनुष्य है सभी आत्माओं को वापिस जाना है जरूर पंडा चाहिए ले जाने वाला मैं रुहानी पंडा बनकर आया हूँ तुमको ले जाऊंगा नई दुनिया के लिए तुमको पढ़ा रहा हूँ नर्क स्वर्ग क्या है कितना समय चलता है कब शुरू होता है कोई भी सन्यासी आदी नहीं जानते है रचता भी एक है स्रिष्टी भी एक है शास्त्रों में तो आताल पताल आदी बहुत स्रिष्टियां बना दी है जिनको ढूंडते रहते हैं समझते हैं एक एक स्टार में दुनिया है बाप कहते हैं मैं फिर से तुमको गीता का ज्यान सुनाता हूं क्राइस्ट को फिर अपने समय पर आना है ड्रामा एक ही है सत्युग में सिवाय देवी देवता राज्ये के और कोई होता नहीं अभी तुम जानते हो हम बाबा से वर्सा लेने आए हैं याद करते ही हैं भे पतित पावन आओ तो जरूर संगम पर ही आना पड़ेगा अभी तुम बच्चे जानते हो हम यहां क्यों आए हैं क्या लेने आए हैं तुम कहेंगे हम बाबा का वर्सा लेने आए हैं, हम राजयोग सीख रहे हैं, कल्प कल्प वर्सा लेते हैं और गवाते हैं, अभी फिर पुरुशार्थ करना है, पूरी नॉलेज लेकर औरों को देने हैं, नहीं तो वृधी कैसे होगी, गीत कितना अच्छा है, इसका आर्थ भी तुम बच्चे ही समझते हो, गीत कितना मीठा है, तुम्हारे दिल से लगता है, बाबा, आपसे हम ऐसा राजये लेते हैं, जो कोई भी लूट न सके, यह है अविनाशी वर्सा, जो अविनाशी बाप से मिलता है, अनादी वर्ड ड्रामा अनुसार, अथ्वा गीता के क पथन अनुसार, फिर से बाबा गीता सुनाने आया है, जिसमें राजयोग सिखाया था, शास्त्रों में तो अगडम बगडम कर दिया है, युक्ती से समझाने वाला भी चाहिए, कोई कहते हैं जोती जोत समा गया, आत्म तो अविनाशी है, उनको पार्ट भी अविनाशी ब नहीं, उसमें अदली बदली भी हो नहीं सकती, कितना वंडर है, इतनी चोटी सी आत्मा में अविनाशी पार्ट भरा हुआ है, कल्प पूरा होगा तो फिर ऐसे ही पार्ट रिपीट करेंगे, सेकेंड बाइ सेकेंड वैसे ही पास होगा, ड्रामा को भी पूरा युक्ती मजना है कई तो इन बाणू में मूझते हैं पहले तो बाप में निश्चे होना चाहिए कि बाप से जरूर वर्षा मिलना है कल्प कल्प भारत को ही मिलता है चुरासी जिनम भी लेने पड़े वर्ण भी जरूर समझाते हैं यह स्मृती एक दो को दिलानी है कि हम बेहद के नहीं आकर पढ़ेंगे देखते हो सेंटर खुलते जाते हैं जहां नर्क वासी आकर स्वर्ग वासी बनते हैं बाबा को लिखते हैं हम प्रबंद कर सकते हैं मुझे कोई वस्तू में ममत्व नहीं है यह सब कुछ इश्वर अर्थ हैं अब आप जो राए दो मैं भी लिखता हूं भले आपस में राए करो जहां अच्छी लोकेलिटी हो वहां सेंटर खोलो हिमते मर्दा मददे बाब हैं बाबा कितना खुश होता है दिल में समझता है ऐसा दान तो अच्छा होता है बहुतों को कोड़ी से हीरे जैसा बनाना यह बड़े ते बड़ी होस्पिटल भी ह कॉलेज भी है सिर्फ तीन पैर प्रिथ्वी का चाहिए कितना सहज रिती बाबा कोड़ी से हीरे जैसा बनाते हैं ऐसा बाबा रहते देखो कितना साधारण है कहां आए है कोई राजा के पास क्यों नहीं आए कहते हैं मैं साधारण बुढ़े तन में आता हूं जिसने 84 जनम accurate पूरे किये हैं सत्युग का first prince तो यह है ना इनका नाम भी रखा है शाम और सुन्दर तुम बच्चे इसका भी अर्थ समझते हो उन्होंने अर्थ को न समझने के कारण काला कर दिया है मुख्ये शिवलिंग का लिंग भी काला है कृष्ण राम को भी काला कर दिया है एक त दिखाते हैं जैसे एफ्रीकन लोग कहां कहां नारैन को भी काला कर दिया है कहां लक्ष्मी को भी ऐसा ही दिखाते हैं अब वंडर लगता है मनुष्यों की बुद्धी कैसी है बाबा ही सत्यमत देते हैं अपने साथ मिलने के लिए बाकी तो यग्यत अप दान पुन्यादी करते हैं मुफ्त में पैसे बरबाद करते रहते हैं फिर क्यों कहते हैं पतित पावनाओ याद क्यों करते हैं गंगा जमुना नाले आदी कितने है बाबाने बहुत तिर्थ आदी किये हुए है अभी तोます beloved lucky सितारे नर्क स्वर्ग को जान गए हो मनुष्यों मरते हैं तो कहत स्वर्घ गया, तो उनको भी समझाओ स्वर्घ किसको कहते हैं, हम जानते हैं तब तो समझाते हैं, हमको भी स्वर्घ सापन करने वाला बाप मिला है, वेह knowledge दे रहे हैं हमारा कोई मनश्य गुरु नहीं है, सत्गुरु एक बाबा है, वही पतित पावन है, जिसको बुलाते हैं, निराकार को ही बुलाते हैं न, जिसको तुम ग्यान का सागर कहते हो, वे सत्चित आनंद स्वरूप है, ग्यान का सागर है, हमको तो नौलेज है नहीं, देखा भी ज उनके पास जो नौलेज हैं वे किसी के पास नहीं है तुमको कितना गदगद होना चाहिए पतित पावन गोड फादर हमको पढ़ाते हैं वह हमारा बाप टीचर सत्गुरू है इसमें घुटका खाने की बात नहीं है अपनी रचना को तो संभालना ही है अगर यहां आकर बैठ जाएं यह तो सन्यासियों का ग्यान हो गया ग्रस्त व्यवहार में रहते हुए एक घंटा आधा घंटा निकाल सकते हो पहले साथ रोज में बठी में बैठना पड़े पहले कोई की याद ना आए कोई को चिठी ना लिखें बिलकुल सबको भूल जाना है तुम बहुत वर् बठी में रहे फिर भी तकदीर कोई को तो माया खीच लेती है ऐसी माया प्रबल है बाबा कहते हैं बच्चे धीरे धीरे परिपक्व अवस्था में आते जाओ तुम जानते हो हमारे 84 जनम पूरे हुए हैं तुम्हारी बुद्धी में सारा जाड सब धर्म हैं वहां भी अल खेल नहीं सकता ऐसनी बुद्धे मिसल आत्मा परमात्मा में लीन हो जाएगी फिर तो सारा पार्टी खलास हो जाए सब जोती जोत में समा जाएं तो खेल ही ना चले यह सब जूट है जूट तो बिलकुल जूट सच की रती भी नहीं भक्ती में कोई मुख थोड़े ही मीठ होता है तुम बच्चे जानते हो मुख मीठा कौन कराते हैं तो बाप की पढ़ाई में पूरा ध्यान देना चाहिए पुरानी दुनिया को देख लट्टू मत बन जाओ देह अभिमान में मत आओ अब तो अपनी बैग बैगे सयार कर ट्रांसफर कर दो अब यह दुनिया खल मिल जाता है समझते हैं इश्वर ने दिया अभी तुम भी देते हो तो बाबा फिर रिटर्न में देते हैं डारिक्ट होने के कारण तुमको 21 जन्मों का इंशुरंस मिलता है बाबा कहते हैं देखो हमने फुल इंशुर किया तो फुल राजाई मिलती है वह जिसमानी रुहानी बाप के साथ इश्वर अर्थ दान करते है न तो इश्वर रिटर्ण में देते है वे तो भक्ति मार्ग में भी दाता है तो ज्यान मार्ग में भी दाता है यह है बेहद की पढ़ाई बेहद की बादिशाही के लिए अब जितना चाहो उतना लो विश्व की राजाई ले सकते हो पुरुशार्थ कीजिये है कोशिश करो विजे माला में पिरो जाओ मूझते हो तो सर्जन राय बताने वाला बैठा है तुम जानते हो हमने नेक बार बादशाही ली है और गमाई है यह ग्यान अभी है सत्युग में फिर भूल जाएगा अच्छा मीठे मीठे सिकील अधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्से धार्णा के लिए मुख्ये सार पहली पुइंट पुरानी दुनिया को देख लट्टू नहीं बनना है अपनी बैग बैगेज ट्रांसफर कर देनी है अपना सब कुछ इंशोर कर देना है कोई भी वस्तू में अगर ममत्व नहीं है तो फिर कोड़ी से हीरे जैसा बनने की सेवा करनी है दान करनी से ही ज्यान धन बढ़ेगा वर्दान निमित्पन की स्मृती से हर पेपर में पास होने वाले एवर रेडी नश्टो मोहा भव निमित्पन की स्मृती से हर पेपर में पास होने वाले एवर रेडी नश्टो मोहा भव एवर रेडी का अर्थ ही है नश्टो मोहा स्मृती स्वरूप उस समें कोई भी संबंधी अथ्वा वस्तू याद ना आए किसी में भी लगाओ ना हो, सब से न्यारा और सब का प्यारा, इसका सहज पुरुशार्थ है निमित भाव, निमित समझने से निमित बनाने वाला याद आता है, मेरा परिवार है, मेरा काम है, नहीं, मैं निमित हूँ, इस निमित पन की स्मृती से हर पेपर में पास हो जाएं स्लोगन ब्रह्मा बाप के संस्कार को अपना संस्कार बनाना ही फोलो फादर करना है अच्छा अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्यानमोती ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण विडियो है जरूर देखें कोई भी मिस ना करे हुआ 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 है